हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं? हमने प्रोडक्ट मिक्स और प्रोडक्ट का सारा हमने चैप्टर खत्म कर लिया था। अगला है हमारा that is product life cycle. Chapter का नाम ही मान के चलो ये है product life cycle. सबसे पहले देखो product life cycle होता क्या है। आपके सामने जैसे इमेज में मैं समझाता हूँ। हमने एक पेड़ लगाना है, ठीक है, आप ध्यान देना हमने क्या लगाना है, और ये हर जगह होता है, हर लाइफ में होता है। और कुछ कुछ आप बोल सकते हो, आपने इकोनॉमिक्स के अंदर भी पीपीसी कर्व जो पढ़ा होगा ना, सेम लगभग लगभग वही चीजें सिस्टमेटिक चलता है। आपने सबसे पहले एक मान लेते हैं कि यहाँ पे एक पेड़ लगाया, ठीक है, एक पेड़ लगाया। ये पेड़ लगाने का मतलब आपने स्टार्ट किया, ये इतना सा था, फिर धीरे धीरे ये बड़ा होगा, ठीक है, ये बड़ा हो गया, ये ग्रोथ हो गया, तो ये इनिशियल फेज हो गया, ये ग्रोथ हो गया, फिर ये बड़ा हो गया भाई, यानी ये मैच्योर्ड हो गया, अब इसके अंदर फ्रूट्स आ जाएंगे, और लास्ट में कुछ समय के बाद पेड़ टूट गया, डिक्लाइन। यानी जीवन में यही हमारे पांच फेजेस रहते हैं बेसिकली। सबसे पहले हमारे लाइफ की बात करो तो हम छोटे होते हैं, एकदम छोटे होते हैं, फिर हम बड़े होते हैं, थोड़ा ग्रोथ होता है, दसवीं में पहुंच जाते हैं तो ग्यारहवीं बारहवीं में अपने आप को बड़ा समझने लगते हैं, फिर हम बहुत बड़े हो जाते हैं, जिम्मेदारी आ जाती है, मैच्योर्ड हो जाते हैं, फिर हम बूढ़े होने लग जाते हैं, यानी डिक्लाइन होने लग जाते हैं, और लास्ट में हम डेथ। तो कितने लाइफ हो गए? एक दो तीन चार पांच, पांच लाइफ साइकिल होता है हमारा किसी भी प्रोडक्ट का, और ये हर किसी के साथ है। आज मैं पढ़ा रहा हूँ तो आज मैं पढ़ा रहा हूँ तो अभी मैं अभी इनिशियल फेज पे हूँ, क्योंकि आपने पहले नाम नहीं सुना, अभी इनिशियल। फिर मैं आऊँगा ग्रोथ पे, अभी मेरी उम्र है बहुत ज़्यादा मेरे कोचिंग इंडस्ट्री की इनिशियल, फिर मैं ग्रोथ पे आऊँगा, लगभग लगभग इनिशियल मैं पार कर चुका हूँ, मैं ग्रोथ पे आ चुका हूँ। ग्रोथ के बाद फिर मैं मैच्योर्ड पे जाऊँगा, फिर मैं डिक्लाइन, क्योंकि मेरे जैसा कोई ना कोई और आ जाएगा मार्केट में, मेरे जैसा कोई और ऑल्टरनेटिव मिल जाएगा आपको मार्केट में, डिक्लाइन। और लास्ट में मैं थक हार के बोलूंगा यार काम धंधे में अब मजा नहीं रहा जो कि पहले मजा था, बंद करो इसको, ठीक है ना। <laughs> तो क्या कहता है, the stages of the growth and decline product experience between being introduce आपका कंज्यूमर एंड बीइंग आपका डिसकंटिन्यू। मतलब स्टार्ट किया और एंड किया, लेकिन ऐसा जरूरी नहीं है कि आप आ, ये सारे फेजेस आपके लाइफ में आएंगे। ऐसा भी रहता है कई बार ये फेजेस आया और सीधा आपका डिक्लाइन में चला गया, मतलब आपने स्टार्टिंग करा, प्रोडक्ट दम, दम नहीं था तो डिक्लाइन में जाना पड़ जाएगा, है ना। तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं। Product life cycle, new product development क्या होता है हमारा और किस तरीके से करते हैं। बेसिकली हम इसमें न्यू प्रोडक्ट डेवलपमेंट को तो मैं काट देता हूं, हम product life cycle की बात करेंगे जो बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जाता है क्वेश्चन। तो क्या कहता है, <clears throat> the concept of the product Life cycle was popularise by Theodore Levitt, नाम भी अजीब अजीब से होते हैं। 1965 में दिया था इन्होंने, बताया था कि द product life cycle, जो प्रोडक्ट का लाइफ होता है, may short for some product, long for other. हो सकता है एक प्रोडक्ट के लिए बहुत कम है और एक प्रोडक्ट के लिए बहुत लॉन्ग है। जैसे कि मान लो कुछ प्रोडक्ट जैसे आया और चला ही नहीं मार्केट में, चला गया। फॉर एग्जांपल हम किसी एक प्रोडक्ट का ले लेते हैं जो कि आपको भी पता होगा, जैसे कि जैसे जैसे मान लेते हैं, हम्म, हाँ जैसे मान लेते हैं हम फॉर एग्जांपल टेलीकम्युनिकेशन में ही ले लेते हैं हम। टेलीकम्युनिकेशन में हमारा जैसे कि वीडियोकॉन का आया था हमारा, वो आपको अगर नाम याद नहीं है तो मैं जैसे कौन सा प्रोडक्ट लूँ <clears throat> जो आपके रियल लाइफ से कनेक्ट हो, क्या नाम है, क्या नाम है, क्या नाम है, हाँ बुक्स की देख लो, सैंपल पेपर देख लो आप। सैंपल पेपर के अंदर कुछ ऐसे होते हैं जो मार्केट में नया नया आता है। मुझे याद है एक अकाउंट्स का बहुत अच्छा सैंपल पेपर आया था जिसे हम ए एटीसी भी बोलते हैं, अकाउंट टेक्नीशियन के नाम से एटीसी। वो आया और लोगों ने इतना पता नहीं क्यों नहीं पसंद किया और वो चला भी गया। मैं अभी भी ढूंढता हूँ, नहीं मिला। कुछ बुक्स हैं जो कि आपका चलता ही रहता है सारे फेज, जैसे टी एस ग्रेवाल है, अभी भैया ये ग्रोथ पे एकदम मेच्योरिटी पे चल रहा है, फिर डिक्लाइन भी आएगा, कोई टी एस ग्रेवाल की जगह पे दूसरी बुक आ जाएगा। आपके कॉलेज के अंदर देख लो अभी du है, du के बाद भी कोई आ जाएगा, तो ये सारा चीजें चलता रहता है। तो कहता है कि सम प्रोडक्ट फॉल इमीडिएटली, बहुत जल्दी वो बेकार हो जाता है, while other life for long period. एक प्रोडक्ट ऐसा हो सकता है कि जल्दी खत्म हो गया, आते ही खराब निकल गया, जैसे नैनो, नैनो आया मार्केट में, एग्जिट हो गया भाई, चला ही नहीं नैनो ज्यादा, जितना हाइप बनाया था उतना नहीं चल पाया। नेटफ्लिक्स इंडिया के अंदर आया, आने के बाद इतना सस्टेन थोड़ी ना करा, चला गया। जितना सस्टेन अमेजन प्राइम कर पाया नेटफ्लिक्स नहीं कर पाया मेरी समझ से तो। Other product long, the product thus has the life cycle just human being, आदमियों के जैसे लाइफ साइकिल होता है। सबसे पहले बिगन होता है, यानी बच्चा एक पैदा हुआ, इंट्रोडक्शन हुआ, then goes through the period during which it's make grow, फिर बच्चा बड़ा हो गया रैपिडली, बहुत तेजी से। नौवीं दसवीं में देखते हो, आपने देखा होगा नौवीं दसवीं में जब आप नाइन टेंथ में जाते थे तो आपकी पैंट छोटी हो गई भाई, लंबे हो गए ना पैंट, नाइन्थ क्लास में पैंट थी छोटी, अब पता नहीं बच्चे तो अब हर बार खरीद लेते हैं। हमारे टाइम पे ऐसा होता था कि जब <clears throat> एट्थ क्लास में थे, सिक्स क्लास तक तो ठीक चलता था, फिफ्थ से सिक्स में फिर भी ठीक था। अब सेवन्थ के अंदर हमारी पैंटें छोटी हो जाती थी, तो पैंट के नीचे तुरपाई होती थी, उसे खोल देते थे। तो हम किस पे चले गए थे सर, हम ग्रो कर रहे थे उस टाइम। अब इसके बाद भाई बहुत छोटी हो गई, तो उस तरीके से रहता है। तो during the rapidly evenly रीच्ड मैच्योरिटी, फिर मैच्योरिटी, अब मैं मैच्योरिटी पे आ गया हूँ कि मैं इतने सब चीज मैंने देख ली है तो अब मैच्योरिटी पे हूँ, standard. Thereafter market decline, अब कुछ समय के बाद मान लेते हैं कि अब मैं 10 से 15 साल मान लूँ तो मैं डिक्लाइन पे चले जाऊँगा, सब कुछ छोड़ दूँगा, यार अब तो हो ही गया, अब छोड़ो। लाइफ्स कम टू एंड, और एक दिन मैं नहीं रहूँगा। The stages grow product pass the consecutively known as a product life cycle. और जो इतने सारे स्टेजेस से चले जाते हैं उसी लाइफ साइकिल को क्या बोलते हैं, product life cycle. The life cycle of the product commence with the birth and with the obsolescence, मतलब खत्म होने के साथ खत्म हो जाता है। During the life of the product profit raise and fall, it's thereafter the necessary to the firm आपका डाइवर्स, आपका अप्रोप्रिएट मार्केटिंग के अंदर, फाइनेंशियल प्रोडक्शन के, मतलब ये सारी चीजें लाइफ प्रोडक्ट लाइफ साइकिल है। अब सर देखो कौन कौन सा है। सबसे पहले इंट्रोडक्टरी, जिसको आप डेवलपिंग स्टेज भी कह सकते हो, फिर आपका ग्रोथ आएगा, फिर मैच्योरिटी आएगा, फिर डिक्लाइन पे जाओगे, फिर आपका मतलब खत्म। ये वाला पता है कब होता है, उसे खत्म करने में फायदा रहता है। जैसे कि मैं एक एग्जांपल लेता हूँ, मेरे मुझे अच्छे से याद है, नोकिया, ठीक है, नोकिया का जब ये था ना, अगर मैं बात करूँ ना नोकिया मोबाइल की, पता नहीं आप लोगों ने सुना हो या नहीं सुना हो, मोबाइल जो सबके हाथ में सबसे पहले आया था ना, नोकिया का आया था। उस टाइम पे नोकिया का ही फोन था, कीपैड वाले फोन ना उस टाइम पे तीन तीन चार हजार के आते थे, दो हजार की बात कर रहा हूँ। तो सबसे पहले नोकिया का इंट्रोडक्टरी था तो बहुत अच्छा चला भाई। फिर वो ग्रोथ में आया, हर किसी के पास मैच्योरिटी, मतलब हर लोगों के पास नोकिया ही नोकिया, कौन सा फोन नोकिया। यहाँ पे इसने गलती कर दी मैच्योरिटी के बाद, वो सैमसंग चला गया, मुझे अच्छे से याद है, सैमसंग चला गया एंड्रॉयड बनाने के लिए और नोकिया चले गया विंडो बनाने के लिए। और नोकिया ने बोला हम विंडो बनाएँगे, एक मिस्टेक कर दी, विंडो इतना सक्सेस नहीं हुआ। हालाँकि नोकिया का जो अभी दिखाते हैं ना सैमसंग का ये वो फलना डिगना, नोकिया के उस टाइम पे जब विंडो में आया था तो उसके कैमरा आज के भी कंपैरेटिवली नहीं कर पा रहे उसको बीट, उस कैमरे को। तो नोकिया चले गया विंडो में, लोगों को आदत नहीं थी विंडो का, और एंड्रॉयड थोड़ा सा यूजर फ्रेंडली था। तो इस सिचुएशन में डिक्लाइन में गया, और डिक्लाइन के बाद नोकिया ने फैसला लिया यार हम इस प्रोडक्ट को बंद कर दें, और नोकिया ने फिर उस प्रोडक्ट को क्या कर दिया, बंद ही कर दिया। फिर दोबारा से उसको री इन्वेंट किया, एंड्रॉयड में लेके आया, लेकिन सक्सेस नहीं हो पाया नोकिया, ठीक है ना। अब देखो एक चीज और ध्यान रखना, जब इंट्रोडक्टरी फेज में होते हो ना तो आपका सामान का कॉस्ट क्या होता है, हाई होता है, और आपका एडवर्टीजमेंट भी ज्यादा करना पड़ता है। ग्रोथ में भी जब होते हो ना तो आपका कॉस्ट क्या होता है, हाई होता है, लेकिन आप ऐड नहीं करते क्योंकि आपका ग्रोथ हो चुका है। मैच्योरिटी फेज में क्या होता है आपका, आपको प्राइस कम करना पड़ता है क्योंकि आप मैच्योर्ड हो चुके हो, आप भैया कॉम्पिटिशन करो। और डिक्लाइन फेज में आपको प्राइस डाउन करना पड़ता है, नुकसान होना चालू, और लास्ट में यार बंद कर इस धंधे को। तो ये हमारे फेसेस है बेसिकली। जितना मैंने अभी तक बोला है पाँच से सात मिनट जो भी मान के चलो, दस मिनट मान के चलो, तो इस टाइम पे जो भी मैंने बोला है ना यही है बेसिकली प्रोडक्ट लाइफ साइकिल। अब बस इसको आपको पढ़ना है और समझना है, ठीक है ना।
आगे देखिए प्रोडक्ट लाइफ साइकिल बता रखा है। सबसे पहले हमारा इंट्रोडक्टरी फेज है, ये रहा इंट्रोडक्टरी, फिर हमारा ग्रोथ ऊपर बढ़ेंगे, फिर हमारा मैच्योरिटी ये चलेगा, फिर डिक्लाइन और लास्ट में खत्म, डेथ। जाओ भाई, आपको ये डायग्राम पीपीसी मैंने कर बताया ना था, जिसके अंदर पहले बढ़ता है फिर बराबर होता है फिर घटता है, तो ये हर किसी के साथ है। मुझे पता है कि भाई मेरे कोचिंग में आज मुझे बहुत ज़्यादा आप पसंद कर रहे हो, आज पढ़ रहे हो, क्योंकि मैं आज थोड़ा सा ग्रोथ फैक्टर में हूँ। एक दिन मैं मैच्योर भी हो जाऊंगा, फिर मैं डिक्लाइन पे भी जाऊंगा, फिर आप सब भूल जाओगे। तो ये चीज़ें चलती रहती हैं। कहता है the product move through the five stages, namely introduction, growth, maturity, decline और आपका एबंडमेंट। तो ये क्या होता है सर, मतलब एक तरीके से हम कह सकते हैं ये लास्ट डेड की तरफ चला जाएगा, ठीक है ना। आगे क्या कहता है, as the product move through the different stages, इसको क्या बोलते हैं, its life, sales volume and profitability change होता रहता है। जैसे जैसे बढ़ेगा चेंज होगा, स्टेज टू स्टेज में चेंज होता रहता है सेल्स वॉल्यूम। आ, ये तो पेज आया नहीं। Management emphasis on the marketing mix element and the undergoes substantial changes stage. अब वो मैनेजमेंट क्या करती है, चेंजेस करती रहती है। तो अल्टीमेटली ये था प्रोडक्ट लाइफ साइकिल। आ जाते हैं सर, इसका सबसे पहला स्टेज इंट्रोडक्टरी स्टेज, क्या क्या बातें करी हैं, इसके एडवांटेज डिसएडवांटेज सब देखेंगे। The first stage product life cycle is the introduction, जिसको हम पायनियरिंग स्टेज भी बोलते हैं। Under this stage competition is almost competition is almost not exist, जब आप बनाते हो तो एग्जिस्ट नहीं होता। प्राइस आर हाई, प्राइस क्या होगा हमारा हाई, इसमें मैं कर देता हूं। Market are limited and product innovation is known as the much, मतलब यहाँ पे इनोवेटिव आइडिया आएंगे, ठीक है ना, इस तरीके से। The growth sale volume is the lower, यहाँ पे अभी सेल नहीं होगा, अभी लोगों को तो पता ही चल रहा है। Because of lack of knowledge of part of customer, customer को इस बारे में पता नहीं है। Difficult marketing, product available to the customer, customer को जल्दी अवेलेबल भी नहीं होता क्योंकि हम तो अभी स्टार्टिंग ही कर रहे हैं, अब डिमांड जैसे जैसे आ रहा है वैसे वैसे दिमाग चल रहा है। During the stage high expenditure has to be incurred advertisement, हमें ऐड बहुत ज्यादा करना पड़ता है, लोगों को बताना पड़ता है बार बार। मैं अपना प्रोडक्ट लाइफ साइकिल बताऊं, जब मैंने स्टार्ट किया था ना तो ओबीई में मैंने एक तरह से पढ़ा तो बहुत पहले से रहा था। ओबीई में मैं सही बात बताऊं तो मुझे अपने को सर्वाइव करने के लिए बच्चों को सॉल्यूशन भी बताना पड़ा था, ताकि कुछ पैसे आ जाएं और उससे सॉल्यूशन करके थोड़ा सा ओबी को लॉकडाउन के अंदर सर्वाइव हो जाए, लॉकडाउन के ड्यूरेशन में। उस टाइम पे मेरे पास एक भी स्टाफ नहीं था, मैं ही वीडियो बनाता था, मैं ही एडिट करता था, मैं ही। फिर एक ट्वेल्थ पास आउट मेरे पास आया, मेरे से ही पढ़ता था, उसने बोला कि सर एक काम करते हैं ना, मैं भी मुझे भी सिखा दो कंप्यूटर। मैंने चल भाई तू सीख कंप्यूटर, उसको सब काम मैंने सिखाया। तो इस तरीके से वो जो मेरा था ना, वो कौन सा स्टेज था मेरा, एकदम बिगनर स्टेज था, जिस स्टेज को क्या बोलते हैं, इंट्रोडक्टरी स्टेज था। वहाँ पे मेरे को खर्च ज्यादा करना पड़ता था, इनकम कम होता था। क्यों खर्च मैं ज्यादा बोल रहा हूँ, क्योंकि देखो उस टाइम पे मेरी दस रुपए की ही इनकम थी और खर्चा मैं बारह भी करता था तो बोलता था अरे यार खर्चा ज्यादा हो गया। लेकिन जब मैं मैच्योरिटी फेज पे अब आ गया हूँ तो मेरी इनकम मान लेते हैं कि हजार रुपए है, अब मैं खर्चा अगर मैं पंद्रह रुपए भी कर दूँगा तो कम खर्चा है। तो इस वजह से हैवी इन्वेस्टमेंट लगता है। आगे कहता है promotional technical prices usually high during the introduction stage because of small scale of production. हम प्रोडक्शन भी बहुत कम करते हैं, टेक्नोलॉजी प्रॉब्लम आते रहता है, हैवी प्रमोशन एक्सपेंडिचर होता है, तो इस वजह से sir introductory product successful following stages में भी अडॉप्ट, अगर आप ये करते हो तो अडॉप्ट करोगे तो हो जाएगा। जैसे एडवर्टाइजमेंट करिए आप बहुत दबा के, आप चल जाएँगे। अट्रैक्टिव गिफ्ट वगैरह दीजिए, चल जाएँगे। प्राइस ऑफ करिए आप प्रोडक्ट पे कर चल जाएगा। जैसे कि मैंने क्या करा इंट्रोडक्टरी में अपना प्राइस ऑफ रख रखा है भाई, बहुत जैसे भी है आपका अट्रैक्टिव डिस्काउंट दीजिए, मैं देता हूँ हर बच्चों को। High price product earn greater profit. बस स्टेज आपका सिक्किम जैसे कि जैसे यहाँ पे प्राइसिंग पॉलिसी जो है उसके हिसाब से लेके चलिए। यानी अगर ये बातें फॉलो करते हैं तो आप सक्सेस हो जाएँगे। आगे कहता है ग्रोथ स्टेज। हाँ भाई अब सब कुछ हो गया, थोड़े बहुत हमारे पास पैसे आ गए। As the product growth popularity move into the second phase and life cycle, their growth stage during the this stage the dream expand, price fall, price कम करना पड़ेगा, ग्रोथ पे चले गए, कंपटीशन इंक्रीज हो गया, क्योंकि तब तक ना कोई देख देख के ना कोई और भी चालू करने लग जाता है। आपका आपका डिस्पर्सन आपका ग्रेटली आपका वाइंडेड द मैनेजमेंट फोकस हो जाता है, नेशन इंप्रूवमेंट कर देते हो मार्केट का, डीपर आपका पोटेंशियल मतलब सारी चीजें सोचने लग जाते हो। सम टाइम मेजर आप इंप्रूवमेंट करना पड़ता है, लाइक प्लेस, प्रोडक्ट, आप शोरूम वगैरह खोलने लग जाते हो। क्या क्या करना चाहिए, इंक्रीज एडवर्टीजमेंट करना चाहिए, मतलब भैया प्राइस को भी डाउन करो, इंक्रीज एडवर्टीजमेंट करो, इंसेंटिव स्कीम लाओ, सेल्समैन रखो, न्यू विजन रखो कि भैया आप ये करेंगे, ब्रांड का इमेज बिल्डिंग कर दो। ये सारी चीजें आपको करना पड़ेगा किसमें, ग्रोथ स्टेज में। अगर ये सारी चीजें करते हो तो आपका ग्रोथ स्टेज क्या रहेगा, कामयाब रहने वाला है। तो ये था हमारा क्या, ग्रोथ स्टेज। तो पहला कौन सा था हमारा, इंट्रोडक्टरी, फिर क्या था, ग्रोथ। ग्रोथ के बाद किस पे आएँगे बताओ, मैच्योरिटी स्टेज पे। मैच्योरिटी स्टेज क्या है हमारा, मैच्योरिटी में क्या होगा, the product enter into the maturity stage और फर्दर मार्केट गेट आपका सैचुरेटेड। मतलब इस स्टेज पे ना मेरे देखा देखी ना बहुत लोग ऐसा होता है ना, आपने एक दुकान लगाई बहुत बढ़िया चल रहा है, आप नहीं कर रहे हो कोई नहीं दूर दूर तक, दूसरा ये देखिएगा बड़ा कमा रहा है ये, उसने भी एक दुकान लगा ली। फिर तीसरा देखेगा यार दोनों ही कमाने लगे, एक और लगा ले, तो कंपटीशन हाई हो जाता है। तो आपको मैच्योरिटी स्टेज पे जो सबसे पुराना आता है वो सस्टेन कर पाता है, लेकिन कंपटीशन बढ़ता ही जाता है। जैसे पहले टेम्पर्ड का जमाना था, मैं मोबाइल फोन के ऊपर टेम्पर्ड लगा रहा था तो एक दो बेचता था भाई, टेम्पर्ड लगाया। अब देखो हर कोई टेम्पर्ड दस दस रुपए में टेम्पर्ड लगा लो भाई, क्या चल रहा है ये। पहले भाई दो सौ, तीन सौ, पाँच सौ का लगाते थे। कहता है प्रॉफिट्स आपका सस्टेबल में even the come down, profit कम होने लग जाता है, आपका स्टिफ कंपटीशन हो जाता है, आपका tough competition increase advertisement cost बढ़ जाता है। The price might have be the decrease because of the competition, innovation technology आ चुका है मार्केट में। दिस स्टेज में भी last for the long period, सबसे लास्ट स्टेज है। May product which long run demand characteristics but the sooner later कभी भी हो demand of the product start decline होने ही होने वाला है। प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन, आपका identification of the segment, product improvement emphasis during the stage, क्या क्या होना चाहिए आपके प्रोडक्ट को करने के लिए। प्रोडक्ट में भी डिफरेंट, आप, आप उसके अंदर इनोवेटिव करते रहिए। जैसे मैं नए नए बैच लाता हूँ, fast track batch, exam oriented batch मैं करता ही रहता हूँ। अभी पासिंग बैच एक नया लॉन्च किया था कि मुझे पता है कि भैया मैं डिक्लाइनिंग फेस में ना चला जाऊँ, अभी जितना है उतना वेरिएंस कर दो, वारंटी पीरियड एक्सटेंड कर दो आपका, अगर आपका प्रोडक्ट है, आपका पैकेट पैकेजिंग कर दो, बहुत ऐसा पैकेजिंग कर दो, न्यू मार्केट आप अडॉप्ट करो, ये सारी चीजें करोगे तो आप चल जाओगे। अब भाई साहब खतरनाक बूढ़े हो गए, डिक्लाइनिंग फेस आ गया है। सर डिक्लाइनिंग फेस में क्या होगा? कहता है डिक्लाइनिंग स्टेज कौन सा है, this stage is characterised by the either to the product, आपका ग्रेजुअल, बस इसके जगह पे कुछ और है, लोग बोर हो गए इससे। Some new product change customer, customer को चेंज चाहिए, बाय बिहेवियर बदल गया यार, खा खा के बोर हो गए हैं। क्योंकि आज के टाइम पे तो ना बोर बहुत होते हैं, पता नहीं क्या चक्कर चल रहा है। मैं आजकल देखता हूँ भाई हर किसी से बोर, कपड़े से बोर, दोस्त से बोर, फ्रेंड से बोर। अभी तो भाई बोर ही बोर हो रहा है यार। दो चीज, दो बार एक चीज देख ली, पहली बार देखी वाह, दूसरी बार देखे जाओ, यही चलता है आज के टाइम लाइफ में ना, ठीक है ना। तो द सेल फॉल डाउन, तो इसके हिसाब से expenditure promotion to cut down, बोल रहे भाई बिक ही नहीं रहा तो हटा यार एडवर्टीजमेंट हटा, ये सब हटा। और मैं अगर लाइव एग्जांपल लूँ तो बहुत सारे प्रोडक्ट के साथ डिक्लाइनिंग हुई है। जैसे <clears throat> मुझे अच्छे से पता है, जैसे बजाज चेतक, नाम सुना होगा आपने, चेतक स्कूटर, हमारा बजाज भाई साहब पहले जब आया था ना तो लोग बाग के पास पूरे भारत में एक ही स्ट-, वैसे तो दो आ गए थे बाद में, एक ही स्कूटर था, दैट इज बजाज।
उसके बाद वेस्पा वगैरह आया था, बजाज चला भाई, खूब चला खूब चला, हर बंदा बजाज ही बजाज, इधर भी देखो हमारा बजाज। उसके बाद उसका थोड़ा मैच्योरिटी आया, डिक्लाइन पे कब आ गया, जब बजाज के साथ साथ दूसरे स्कूटर वाले भी आ गए। कौन कौन आ गया, हीरो होंडा आ गया, एक एल एम के नाम से वेस्पा भी आ गया, सेलेक्ट आ गया, बहुत सारे आ गए, तो फिर भी चल रहा था। लेकिन बाइक बढ़ता गया उसकी जगह, तो लोग बाइक पसंद करने लगे, बाइक चलाओ, सेल्फ स्टार्ट से चलना पसंद करने लगे। फिर स्कूटी ने जब आ गई ना मार्केट में, भाई बजाज गया। अभी कुछ दिनों के पहले, मेरे ख्याल दो से तीन साल हुए हैं, तो बजाज ने बोला भैया अब ये प्रोडक्ट हम नहीं बेचेंगे, बंद कर देंगे इसको। उन्होंने बजाज स्कूटर को बंद कर दिया, उसकी जगह पे वो इलेक्ट्रिक स्कूटर में आ गए। तो हर किसी के तो डिक्लाइनिंग बड़ा मुसीबत होता है। द डिक्लाइनिंग में भी rapid with the product soon passing out market slow new usage. अब यहाँ पे आपको क्या करना चाहिए अगर बना रहना है तो न्यू फीचर्स ऐड करो भाई, आपका प्रोडक्ट डिक्लाइन हो गया, इकोनॉमिक पैक दो, सस्ता दो, प्रमोशन प्रोडक्ट में भी डन सेलेक्टिव बेसिस पे करो, reduce the distribution, distribution channel को आप डिस्ट्रीब्यूशन कॉस्ट जो भी आपके कम करो, तब तो आप सस्टेन कर पाओगे। अब मैं सोच रहा हूँ जैसे मेरा जब डिक्लाइनिंग पे मैं आऊंगा ना, तो मैं क्या करूंगा, अभी से प्लानिंग कर रखा है कि मैं कोर्स का प्राइस ना एकदम से एकदम सस्ता कर दूंगा, एकदम से एकदम सस्ता, या फिर जो भी कॉस्ट है, और मैं इतने फीचर्स, या तो मैं प्राइस सस्ता कर दूं तब आप लोगे, या फिर मैं इतने फीचर्स ऐड कर दूं ना, जैसे कि मान लेते हैं कि डाउट का एकदम फर्स्ट क्लास एकदम से करेक्ट, आपके दो तीन बुक के वीडियो डाल दूं। जैसे कॉलेज के अंदर कोई बोल रहा है क्या हमारा ना एक बुक चल रहा है, ये बुक ये बुक, तो मैं सभी बुक को रिकॉर्ड कर लूं तब तक, ताकि बच्चों के पास ऑप्शन हो कोई। जैसे कि आप अभी, जैसे कि फॉर एग्जांपल आप कॉर्पोरेट अकाउंट पढ़ के आए हो, कॉर्पोरेट में कोई पढ़ रहा था जी आर मोंगा, कोई पढ़ रहा था बी के गोयल, कोई पढ़ रहा था पी सी तुलसियान, मैं तीनों बुक रिकॉर्ड कर दूंगा। लो भाई, एक बच्चा है सर हमारे कॉलेज में तो जी आर मोंगा चल रहा है, है ना, मैं डिक्लाइन फेज में हूँ तो मेरे पास तीनों बुक होंगी, आओ फिर मेरे डिक्लाइन से मैं बच जाऊंगा, बच्चे के मनपसंद की बुक का सॉल्यूशन और चैप्टर मिल रहा है। तो अभी तो देखो जैसे कि मैंने एफएम के अंदर आरपी रस्तोगी खत्म कर दिया इलिस्ट्रेशन, अगली बार मेरा टारगेट इसके प्रैक्टिकल कर दूंगा, उसके बाद ये बुक पूरी हो गई, उसके बाद मेरा टारगेट रहेगा आप दूसरी बुक उठा लो कोई राइटर का, तो उस हिसाब से मैं लेके चलूंगा, ठीक है ना। सर सबसे खतरनाक मर गया भाई, मर गया प्रोडक्ट मर गया। मैनी फर्म, अब इस प्रोडक्ट में पता है क्या होता है, आप अपने प्रोडक्ट को बंद करके उसको रीब्रांडिंग करके इशू कर दो। जैसे वोडाफोन था ना, वोडाफोन मर गया था, उसने वी आई करके करा, फिर भी नहीं बच पाया। कारण ये था ना, वो ये नहीं समझ पाया नेटवर्क देना है, नेटवर्क नहीं आता मेरे एरिया में तो खासकर नहीं है, तो मैं तो ध्यान नहीं देता। कहता है कि मैनी फर्म आपका abandon the absolute product in the order put their resources better use innovation product are introduce, मतलब उसको खत्म करो और एक नए प्रोडक्ट को लेके आओ। Market take place of the आपका product as for as far as possible, आपका attempt to should be made, आपका stop postpone the decline stage, but if there is decline rapidly तो आपको ये सारी चीजें हैवी लॉसेस होंगे आपको, तो प्रोडक्ट को बंद करो और प्रोडक्ट को चलाओ। तो ये लाइफ चली। क्या क्या लाइफ चली सर बता दो फटाफट से। सबसे पहले इंट्रोडक्शन हुआ, कैसे बचा जा सकता है, फिर मजा आया, ग्रोथ, मैच्योरिटी, डर लगा यार अब बर्बाद हो जाएंगे, और यहाँ पे डेथ, ठीक है। अब इसको ऐसे समझ लेते हैं कैरेक्टर्स के फॉर्म में, ठीक है ना। देखो पीएलसी को, <laughs> इसे पीएलसी भी शॉर्ट फॉर्म में बोलते हैं। इंट्रोडक्शन में क्या होगा, प्रोडक्ट अवेयरनेस कम होगा, ठीक है, सेल्स क्या होगा हमारा कम होगा, और कॉस्ट क्या होगा वेरी हाई होगा, प्रॉफिट बहुत कम होगा, कंपटीशन है ही नहीं, इनोवेशन रहेगा। ग्रोथ वाले में मैक्सिमम मार्केट शेयर हमारे पास होगा, फास्ट ग्रोथ होगा, हाई होगा हमारा कॉस्ट पर, रेज होगा ग्रोथ इजीली। ये मैंने बना रखा है, इसको पढ़ लेंगे समझ। मैच्योरिटी में क्या होगा, मैक्सिमम प्रॉफिट पीक पे होगा हमारा सेल, बहुत हाई पे, अब इससे ऊपर कभी जाएगा ही नहीं लाइफ में। लोएस्ट होगा प्राइस हमारा कॉस्ट पर यूनिट, क्योंकि जितने ज्यादा बल्क में क्वांटिटी बनाएंगे प्राइस क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। पीक लेवल पे होगा, प्रॉफिट बहुत कमा रहे होंगे, मैनी कंपटीटर बहुत आ चुके हैं, मास मार्केट, हमारा मार्केट बहुत बड़ा हो चुका होगा। डिक्लाइन पे मिनिमम एक्सपेंडिचर करेंगे, डिक्लाइनिंग हो जाएगा, सेल्स कम भाई, कॉस्ट पर यूनिट भी कम हो गया, ये लो प्रॉफिट भी कम हो गया, कंपटीशन भी बहुत ज़्यादा हो गया, अब लॉयल कस्टमर ही हमारे साथ रहेंगे, अब बाकी सब भाग जाएंगे। अगला देखिए इसी तरीके से, जैसे क्या कहता है पीएलसी मार्केटिंग स्टेज में प्रोडक्ट स्ट्रेटेजी क्या क्या करना चाहिए। पहला क्या करना चाहिए आपको प्रोडक्ट स्ट्रेटेजी में अगर देखा जाए तो इंट्रोडक्शन में क्या करना चाहिए, आयरन पुट प्रोडक्ट, यानी आयरन पुट प्रोडक्ट का मतलब क्या है कि आपको बहुत ज्यादा पैसा इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, प्रोडक्ट का कॉस्ट भी आपका हाई रहेगा। इसके बाद focus on the product quality के ऊपर करना चाहिए, प्रोडक्ट एडजस्टमेंट फीचर्स पे डालना चाहिए, डिक्लाइन में सिंप्लीफाई प्रोडक्ट को करना चाहिए और जो प्रोडक्ट बेकार है उसको बंद कर देना चाहिए। यहाँ पे प्राइसिंग क्या रहेगा, हाई हाई, यहाँ पे मॉडरेट रहेगा, यहाँ प्राइस को कम करना होगा। प्रमोशन यहाँ पे क्रिएट अवेयरनेस के लिए हाई प्रमोशन, सेलेक्टिव एडवर्टीजमेंट, अब यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, मिनिमम एडवर्टीजमेंट। तो ये एक छोटा सा एक एग्जाम्पल था। अब क्या क्या ऐसे फैक्टर्स हैं जो कि इसको अफेक्ट कर सकते हैं, सेम ये क्या क्या फैक्टर हैं जो हमारे अफेक्ट कर सकते हैं। सिंपल सी बात है, rate and technology, technology affect कर सकता है। अब देखो एजुकेशन में ऑफलाइन जो कोचिंग पढ़ाते थे, टेक्नोलॉजी ने भाई मार दिया। वैसे तो अब वो भी ऑनलाइन आ गए हैं धीरे धीरे, क्योंकि ऑफलाइन में बच्चा ग्रेजुएशन में मेरे हिसाब से बहुत कम बच्चे अब ऑफलाइन पढ़ना पसंद करते हैं। तो यही सारा का सारा दिक्कत और सिनेरियो है। तो टेक्नोलॉजी आ गई, rates of and technology change.
If the technology change take place in the country, country में the very high rate of the life cycle product is the country will be short, मतलब उसकी लाइफ साइकिल बहुत शॉर्ट होता है, and improve the product take place. एक तो ये चेंज कर सकता है, इन्फ्लुएंस क्या क्या कर सकता है, affect rate of market acceptance. जो मैं पढ़ा रहा हूँ अगर मार्केट में मेरा पढ़ाने का स्टाइल ही पसंद ना आए तो भैया फिर तो मैं बाहर हो जाऊँगा, एक ये भी हमारा इंपैक्ट कर सकता है। Ease of entry competitor, competitor फट से आ जाता है और फिर करने लग जाता है, फट से आके पढ़ाने लग गया, तो ये भी एक दिक्कत है। रिस्क बियरिंग कैपेसिटी, हम भाई रिस्क ही नहीं उठा पा रहे तो भाई बंद करो अपना business. Economic and managerial strength सही नहीं है, पोटेंशियल या तो आपका द पेशेंस नहीं है आपके पास पोटेंशियल प्रोडक्ट, तो ये कुछ है आपके यहाँ पे, ये रिपीट हो गया। तो इस चैप्टर के अंदर थोड़े से पॉइंट्स और रह गए, बाकी इस चैप्टर में ज्यादा नहीं, आप पढ़िएगा तो यही पढ़ना है। सबसे पहले product life cycle क्या होता है, उसके बाद पाँच स्टेजेस में बांटा है, पहला स्टेज, दूसरा स्टेज, तीसरा। ये ग्राफ भी बना के आए हैं आप पेपर में, जब भी आता है ना इसका क्वेश्चन तो एक सिंपल सा ग्राफ बना दीजिएगा, ठीक है। इसके बाद इंट्रोडक्टरी स्टेज है हमारा, फिर ग्रोथ स्टेज है, फिर मैच्योरिटी स्टेज है, फिर आपका डिक्लाइन स्टेज है, डिक्लाइन के बाद फिर खत्म लास्ट स्टेज है। इसके कुछ पॉइंट्स बता दिए और इसके क्यों क्यों इन्फ्लुएंस या अफेक्ट हो सकते हैं। तो ये था हमारा चैप्टर product life cycle, ठीक है। होपफुली आप अच्छे से पढ़ रहे होंगे और इसके नोट्स ना मैं वाइट में डलवा दूँगा ताकि आप प्रिंट आउट वगैरह निकाल पाओ। और मैं सिंपली बताऊँ तो बुक्स के ही नोट्स हैं और कुछ इधर उधर से मैं बना के चल रहा हूँ ताकि हो पाए। आपका थर्ड यूनिट हो जाता है यहाँ पे खत्म, पूरा का पूरा। सेकेंड यूनिट पहले हो गया था, थर्ड यूनिट खत्म हो गया। अब हम स्टार्ट करेंगे फोर्थ या फिफ्थ, जो भी यूनिट इजी होगा उसको हम खत्म कर लेंगे। तो चलिए मिलते हैं हम इसी तरीके से नेक्स्ट क्लास के अंदर या नेक्स्ट वीडियो में, जो भी आप समझिए। Thank you so much.